राधे राधे फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू योर फेबरेट चैनल कानहा लेडिज केर फ्रेंड्स, प्रेग्नेंसी में लौकी खाने के फायदे, तरीके और नुकसान मैं इस वीडियो में बताने वाली हूँ वीडियो आपके लिए बहुत ही इन्फर्मेटिव रहने वाली है, तो वीडियो को एंड तक देखिएगा चैनल पर फर्स टाइम आए है, तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए ताकि ऐसे ही यूजफुल वीडियो आप तक पहुंचते रहें, तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं अगर प्रेगनेंसी में लौकी को आप अपनी डाइट में एड करती हैं, तो इससे आपकी इम्योनिटी स्ट्रॉंग होगी रिसर्च बताती है कि लौकी खाने से बौडी में लिपीड का लेवल कम होता है और लिपीड बढ़ने से डाइबिटीज होने का खत्रा रहता है इसलिए प्रेगनेंसी में लौकी खाने से जेस्टेशनल डाइबिटीज का खत्रा भी कम हो जाता है लौकी में anti-hypertensive effect होता है जिसकी वज़ा से high BP को control करने में लौकी काफी beneficial होता है लौकी में folate भी properly पाया जाता है जो pregnancy में miscarriage जैसी problems से बचा सकता है साथी बच्चे को neural tube defect और spina vidify से related problem से भी बचाता है अगर pregnancy में आपको constipation की problem है तो लौकी में मौजूद fiber आपकी इस problem को भी दूर करता है pregnancy में लौकी को अपनी diet में add करने से पहले ये जरूर देख लें कि लौकी का test कड़वा ना हो वरना आपको food poisoning भी हो सकता है pregnancy में लौकी को आप कई तरीके से अपने diet में add कर सकती है आप चाहें तो लौकी की सबजी या कोपते बना कर खा सकती है इसका juice बना के पीना चाहें तो पी सकती है लौकी का रायता या हलवा भी आप बना सकती है चने के दाल में लौकी की सबजी बना कर भी आप खा सकती है ये काफी tasty भी लगता है आप चाहें तो लौकी की मसालेदार सबजी बना सकती है या फिर दूद में डाल कर आप लौकी का खीर भी बना सकती है लौकी को आप अपने interest के हिसाब से जिस तरह चाहें उस तरह pregnancy के दोरान खा सकती हैं लोग की pregnancy में सेफ है फ्रेंड्स इस वीडियो में फिलाल बस इतना है मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और pregnancy related topic के साथ तब तक के लिए बाई टेक केर थेंक्स फॉर वाचिंग काना लेडीज केर